बच्चो लास्ट क्लास में बटा हमने पढ़ाता कि area of rectangle area of square हम सब कैसे निकालते हैं उसका हमने पढ़ाता area of circle कैसे निकालते हैं ठीक है तो हमने यह तीन चीज़ पढ़ी थी तो आज हम बटा पढ़ेंगे parameter और circumference किसी object का कैसे निकालते हैं किसी polygon का तो पहले तो देख लेंगे कि parameter rectangle और square का निकलता है और circumference जैस circle का निकलता है circumference parameter होता गया है parameter होता है जो भी इस object की यह line है इसकी यह पूरा distance एक एलो यह कितनी जिखेंगे ले रही है यह line ठीक है इसको हम parameter कहते हैं suppose एक आपका ground है rectangle shape में तो इसकी जो boundary है वो boundary की जो लंबाई है वो कितनी है वो perimeter होता है ठीक है ऐसी square है कोई भी एक square का रंबोड है कुछ भी है तो उसकी जो पूरी यह लंबाई है चारो साइडे में लाकि कितना होता है तो वो perimeter होता है इसकी प्रिकार आपका circle का perimeter जो होता है उसे हम circumference कहते हैं इसकी कितनी जगह ले रही है ठीक है उसी को हम circumference कहते हैं suppose एक चूड़ी है उसके उपर उसकी पूरी लंबाई कितनी है चूड़ी की वह आपका circumference कहलाती है तो इस step के हम question करेंगे ठीक है तो देखेंगे पहला question इसमें बोला है perimeter of rectangle कैसे निकालेंगे इसमें आपको दिया हुआ है इसकी length आपको दिए यह 5 ब्रेथ दिए 4 तो इसका यह formula है 2 bracket में L प्लस B कुछ नहीं बस इसमें L और B आपको दिया हुआ है पूट कर देंगे answer निकाल देंगे 2 L आपको दिया हुआ है 5 प्लस ब्रेथ दिया हुआ है 4 cm में ने ले लेंगे दोनों को तो आपके है 5 और 4 कितना होगा आपको नो भार दो है और 9 टूजा 18 18 cm2 एस टाइप के आपको यह questions करने है सिंपल है जो आपको value यहां पर दियोगी questions में वह value उठा कि आपको इसमें फॉर्मिले में पट कर दिनी है और answer निकाल देना है अगला यह आपको है question parameter of square इसका square को आपको पता है चारो साइड है बराबर होती है तो parameter of square आप लगा देंगे 4 into side आपको एक साइड दियो यह 5 ठीक है तो 4 multiply by side 5 है आपकी ठीक है इसको भी हम मीटर में ले लेंगे ठीक है then 4 multiply by 5 चार पंचे 20 होता है मीटर square ओके सिंपल है circumference of circle देखेंगे इसका formula बेट होता है 2 pi r आपको पाई की value पता ही है पाई की value होती है 22 बिटे 7 और decimal में होती है 3.14 को इसी भी आप यूज़ कर सकते है ठीक है तो 2 pi r आप इसमें एक circle है उसका radius आपको दिये हुआ है 7 तो इसको आप लगा देंगे formula को 2 multiply by 22 बिटे 7 multiply by radius है आपका 7 तो 7 से 7 cut out हो जाएगा बचा हुआ आपको multiply कर देंगे 44 को इसमें सेंटिमेटर 44 सेंटिमेटर इसको आपको दूंगा और अपकर लेंगे